अरे मोदी इंस्पेक्टर जी, इस बैग में कुछ नहीं है। अभी तो मैं लखनऊ से चला आ रहा हूँ दिल्ली के लिए। दिल्ली के रेलवे स्टेशन पे आपने मुझे रोक लिया और बैग की चेकिंग कर रहे हो, क्या बात है? कोई बात तो बताओ। राहुल ये कुछ नहीं, ये नॉर्मल सी चेकिंग है। तुम क्या सारे पैसेंजर की चेकिंग कर रहे हैं? हम लोग हफ्ते में या महीने में एक बार हम रेलवे स्टेशन पर सुरक्षा के लिए चेकिंग करते हैं सारे पैसेंजरों की, उनके सामान को, बैग को अच्छी तरीके से चेक करते हैं, जिससे कि सुरक्षा को देखते हुए कोई भी व्यक्ति गलत कदम उठाने से डरे। मोदी सर जी ये तो बहुत अच्छी बात है, कोई बात नहीं है, आप मेरे बैग को चेक कर लो, सारे पैसेंजरों को चेक कर लो। ये तो आप बहुत अच्छा काम कर रहे हो, ये तो पैसेंजरों की सुरक्षा के ही लिए है। वैसे मेरे बैग में कुछ है नहीं, एक जोड़ी कपड़े और थोड़ा सा पेटा लेके चला आया था लखनऊ से मैं। अरे मोदी सर जी, अगर राहुल का बैग चेक हो गया हो तो मेरे इस बोरे की चेकिंग कर लो। कंधे पे बोरा रखे रखे कंधे में दर्द होने लगा, कब तक इस बोरे को कंधे पे रखा रहा हूँ। तो शिवराज सिंह जी एक बात बताओ, आप कंधे पे बोरा रखे हुए हो क्यों? बोरे को नीचे फर्श पे रख दो, उसके बाद जब राहुल जी के बैग की चेकिंग हो जाएगी, आपकी बोरे की चेकिंग करके आपको जाने के लिए दे दिया जाएगा। वैसे आपके इस बोरे में है क्या? कुछ नहीं अखिलेश जी, कलकत्ता गया था, कलकत्ता से कुछ सामान भर के लाया हूँ इस बैग में खरीद के। घर के ही खाने पीने का सामान है और कुछ नहीं है, चेक कर लीजिए। हमें तो खुशी हो रही है कि रेलवे स्टेशन पर अच्छी तरीके से चेकिंग की जा रही है। हालांकि थोड़ी सी पैसेंजरों को दिक्कत तो हो रही है, लेकिन ये सब पैसेंजरों की सुरक्षा ही के लिए तो कर रहे हो आप। बिल्कुल शिवराज सिंह जी, आप बिल्कुल सही कह रहे हो, आप सबकी सुरक्षा के लिए ही तो हम चेकिंग कर रहे हैं। लेकिन कुछ लोग पैसेंजर बड़ा दिक्कत महसूस करते हैं इस चेकिंग से। अरे आप लोग ये नहीं समझ रहे हो, अगर ये हम नियमित चेकिंग करते रहेंगे तो कोई भी गलत व्यक्ति अवैध काम करने से डरेगा। मोदी सर जी अब खाने का वक्त हो गया, ये चेकिंग वोकिंग छोड़ो, अब खाने के लिए चलते हैं। वैसे भी इतने पैसेंजरों को चेक कर लिया, सारे के सारे लोग बिल्कुल साफ सुथरे लिख रहे, किसी के बैग में भी कोई अवैध चीज नहीं निकली। आइए मोदी सर जी चेकिंग छोड़िए, अब खाना खाते हैं। और भाई लोगों वीडियो को like करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। अरे भाई मोदी जी कब बदलोगे अपनी ये आदत? तुमने अपनी बोट को, नाव को सवारियों से ओवरलोड कर रखा है। सवारी तो सवारी, तुमने मोटरसाइकिल से भी फुल कर रखा है अपनी इस बोट को। केजरीवाल तुम्हें ज्यादा ओवरलोड लग रही है मेरी नाव ये बोट, तो ऐसा करो तुम उतर जाओ यहीं पे। अरे कैसी भसड़ बात करते हो मोदी जी, मैं यहाँ पर कहाँ उतर जाऊं बीच नदी में? अरे मैं ये कहना चाह रहा हूँ तुम बैठे ही क्यों नाव में, तुम्हें ओवरलोड लग रही है, तुम बैठते ही नहीं मेरी नाव में। एक तो इस नदी पे कोई पुल नहीं है, मैंने तुम लोगों के लिए ये सुविधा कर रखी है कि मैं इस गांव के यात्रियों को उस गांव में पहुंचाता हूँ, उस गांव के यात्रियों को इस गांव में पहुंचाता हूँ। दोनों गांवों के बीच में नदी बह रही है। अरे मोदी जी मुझे एक बात बताओ, तुम नदी में नाव चला रहे हो सवारी ढोने के लिए, तो क्या फ्री में चला रहे हो? अरे हमसे पैसा लेते हो बेहिसाब तुम, एक सवारी के 500 रुपए, तो इतनी बेहिसाब नाव क्यों भरते हो? कहीं पलट उलट गई किसी दिन ये नाव तो क्या होगा? अरे लालू जी पलटने उलटने की बातें मत करो, पलटने के नाम से तो मेरा दिल धक धक करने लगा, मुझे तो तैरना भी नहीं आता है। पता नहीं इस नदी पर पुल कब बनेगा, तब तक मोदी जी यूं ही कमाई करते रहेंगे जम के। पूरे दिन भर की कमाई इनकी कम से कम 10,000 की होती होगी।
ये बात तो गलत है राहुल, अगर होती होगी कमाई तो मेहनत भी तो करते हैं मोदी जी। इतनी सवारी को बैठाकर इतनी भारी नाव चलाना भी तो बहुत मेहनत का काम है।
अरे भाई योगी जी, बात तो यहीं पे आके रुक जाती है। ये अपनी नाव में इतनी ज्यादा सवारी बैठाते क्यों हैं? ज्यादा सवारी से नाव के डूबने का कितना खतरा रहता है। ये तो चलो पानी की बात है, अगर ये रोड पे इतनी सवारी चलाते होते तो इनका चालान कट जाता।
अरे अखिलेश, क्या करेला खा के इतनी कड़वी बातें करते हो? तुमने नाम लिया, वो देखो कोई इंस्पेक्टर अपनी नाव लेके बड़े चले आ रहे हैं अपनी नाव की तरफ। रोको भाई रोको, अपनी नाव को रोको, रोको यहीं पे।
जी इंस्पेक्टर जी, क्या बात है, आप यहाँ पर पानी में क्या कर रहे हैं?
हमें खबर मिली है तुम अपनी नाव को ओवरलोड चलाते हो। तुम्हारे नाव की क्षमता है 10 लोग बैठाने की, तुम 50-50 लोग बैठाते हो अपनी नाव में, तुम्हारी नाव का चालान कटेगा।
सर जी कैसी बात करते हो, मैंने मोटरसाइकिल, ऑटो रिक्शा, बस का तो चालान कटते सुना है, अब ये नाव का चालान कब से कटना चालू हो गया?
भाई ये चालान कटना आज ही से चालू हुआ है। तुम्हारी नाव का, बोट का मैं ओवरलोड पे चालान काटता हूँ। भाई लोगों, वीडियो को like करो, चैनल को सब्सक्राइब करो।
अरे मोदी जी, ये आपकी टोकरी कितने की पड़ेगी? मुझे एक रेट बताना, भावबाजी करना मुझे बिल्कुल भी पसंद नहीं है, समझे? एक रेट बता दो कितने की पड़ेगी, एक दाम बताओगे अगर सही तो तुरंत ले लूंगा मैं तुम्हारी ये टोकरी। राहुल, मुझे भी भावबाजी करना बिल्कुल भी पसंद नहीं है, एक रेट बताऊंगा, हाँ या ना में जवाब देना। 40 रुपए की पड़ेगी ये टोकरी, ले लो जाओ। पैसे तो मैं 50 की बेच रहा हूँ, लेकिन तुम्हारे लिए 40 की लगा दी, तुरंत हाँ कर दो अभी, अगर नहीं तो दोबारा पूछोगे तो 85 रुपए लूंगा। मोदी जी ये सब टोकरी एक बराबर तो है, छोटी बड़ी तो नहीं है, एक बड़ी सी टोकरी छांट लूं इनमें से, चलो ले लेता हूँ 40 रुपए की। अरे राहुल, बड़ी टोकरी क्या छांटोगे, सब एक बराबर है, कोई सी भी ले लो, वन में बांस टेढ़े लगते हैं, सब एक बराबर है, समझे। अरे योगी इंस्पेक्टर साहब आ गए। योगी इंस्पेक्टर साहब क्या चाहिए, क्या टोकरी चाहिए तुम्हें?
अरे मोदी जी, मैंने तुम्हें पहले भी मना किया था और फिर मना करता हूँ कि रोड पे ये टोकरी की दुकान मत लगाया करो, अतिक्रमण मत लगाया करो, इससे आने जाने वालों के लिए जाम लगता है। अभी के अभी टोकरी लेके चले जाओ, नहीं तो मैं एक टेम्पू लाऊंगा, सब भर के थाने में ले जाऊंगा इन टोकरी को।
अरे योगी इंस्पेक्टर साहब, 1-2 घंटे के लिए तो दुकान ही लगाते हैं हम, उसमें भी तुम आ जाते हो यहाँ पर, 1-2 घंटे में क्या जाम लग जाएगा? इंस्पेक्टर सर जी बस थोड़ी देर की बात है, ये थोड़े से ग्राहक आ रहे हैं, ये राहुल आया है, जरा इसे टोकरी दे दूं, फिर 1-2 लोग और आ रहे हैं उनको दे दूं, फिर हटा लूंगा दुकान को मैं, आपके बिना कहीं उठा लूंगा मैं।
इसका मतलब अभी नहीं हटाओगे तुम? अभी हटाओ टोकरी, समझे? मैं कह रहा हूँ अभी हटाओ।
अरे योगी इंस्पेक्टर साहब थोड़ी देर ही तो लगाने को कह रहे हैं मोदी जी, थोड़ी देर लगा लेने दो इन टोकरियों की दुकान को, फिर हटा लेंगे, ये थोड़ी देरी की तो बात है।
अरे राहुल, तुम यहाँ पर टोकरी लेने के लिए आए हो, टोकरी लेके जाओ, ज्यादा बातें तो बनाओ मत यहाँ पर। चलो मोदी जी 1 घंटे के लिए लगा लो, लेकिन 1 घंटे के बाद हटा देना ये सारी की सारी टोकरी, जाम लगता है बहुत विकट यहाँ पर।
बहुत बहुत शुक्रिया योगी इंस्पेक्टर साहब, बहुत बहुत शुक्रिया। चलो 1 घंटे बाद हटा लूंगा। अरे योगी इंस्पेक्टर साहब 1 घंटा तो बहुत दूर, आधे घंटे में हटा लूंगा सारी की सारी टोकरी में। और भाई लोगों, वीडियो को like करो, चैनल को सब्सक्राइब करो।
लालू जी एक बात बताओ, तुम्हारी भैंस का दूध दिन ब दिन पतला कैसे होता जा रहा है, कैसे पतला हो रहा है ये बताओ। लेकिन पतला होने के बावजूद भी तुम्हारी भैंस के दूध का टेस्ट इतना बढ़िया होता है, कहीं दूसरी जगह से लेने का मन भी नहीं होता है। अरे कम से कम प्योर दूध तो दो, पतला मत दो। अगर तुम प्योर दोगे तो टेस्ट कितना बढ़िया होगा। अरे पानी मिले हुए में इतना टेस्ट होता है।
देखो भाई मोदी जी, तुम अगर दूध लेना हो तो लो, नहीं लेना हो तो दूसरी जगह देख लो। मेरे पास लेने वालों की कमी नहीं है, दूध तुम्हें इसी तरीके से मिलता रहेगा, समझे, जैसा मिल रहा है। अरे तुम्हारे सामने निकाल के देता हूँ मैं बाल्टी में दूध भैंस से, और सामने ही माप के देता हूँ तुम्हें दूध। ये बताओ पानी मिलाने का मुझे कहीं पे मौका मिलता है? कहाँ पे पानी मिला लूंगा मैं? चलो मोदी जी तुम तो अब आए हो। ये देखो योगी जी और अखिलेश सूरज देवता बात को निकले हैं, ये पहले ही आके बैठ गए हैं यहाँ पर। इन्हें मुझ पर विश्वास ही नहीं है, सामने ही दूध निकलवाते हैं भैंस से और सामने ही नाप के ले जाते हैं।
अरे लालू जी विश्वास होगा कैसे? विश्वास तो तुमने अपने आप खो दिया। पहले तुम्हारी भैंस का एक गिलास दूध पी लेते थे हम सुबह ही सुबह, तो पूरे दिन जिस्म में फुर्ती रहती थी, शरीर में फुर्ती रहती थी। अब तो एक गिलास क्या दो गिलास पीने के बावजूद भी जिस्म में फुर्ती महसूस ही नहीं होती। लेकिन सूरज देवता के निकलने से पहले पहले, तुम्हारे भैंस के दूध निकालने से पहले पहले हम बैठ जाते हैं, लेकिन फिर भी दूध में पानी मिला हुआ होता है। पता नहीं कैसे मिला देते हो तुम, और सामने ही निकाल के दूध नाप के देते हो हमें।
अरे योगी महाराज और मोदी जी, तुम इनकी दूध में पानी मिलाने की कला को जान ही नहीं पाओगे। तुम यहाँ पर देखते रहते हो ये कब पानी मिलाए, ये पहले से ही पानी बाल्टी में लाते हैं, उसी में दूध निकालने लगते हैं, पानी अपने आप मिल जाता है। इस चीज पे मैं कई दिन से नजर रख रहा था, लेकिन आज पक्का हो गया, आज मैंने देख लिया। क्यों लालू जी? देखो अगले से यहाँ पर बैठ के ज्यादा बातें तो मत करो। 100 ग्राम दूध लेते हो, 1 लाख रुपए का इल्जाम लगा रहे हो। अरे नहीं दूंगा मैं तुम्हें दूध, जाओ दूसरी जगह से ले लो कहीं से जाके।
अरे लालू जी नाराज मत हो, नाराज मत हो, तुम्हारी भैंस के दूध के अलावा किसी भैंस का दूध हम पीते ही नहीं है। भले ही पानी मिला हुआ दूध है लेकिन अच्छा दूध है तुम्हारी भैंस का। लेकिन आज तक ये राज का राज है कि तुम पानी मिला कैसे लेते हो, समझ में नहीं आता। और भाई लोगों वीडियो को like करो, चैनल को सब्सक्राइब करो।